हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल बी English Rider पर। सो गाइस, आज हम सीखेंगे past indefinite tense और past perfect tense में क्या अंतर होता है। Simple past tense का रूल होता है subject plus second form of the verb, वहीं past perfect tense का रूल होता है subject plus had plus third form of the verb. आपके सामने एक हिंदी का सेंटेंस है गाइस, मैंने खाना खा लिया था, तो आपके अकॉर्डिंग इसकी इंग्लिश क्या होनी चाहिए? I ate food और I had eaten food. अगर आपको लग रहा है कि I had eaten food is the right English, तो ये बिल्कुल गलत है। I ate food is the correct English. एक और सेंटेंस देख लेते हैं, मैंने आपको बता दिया था, English will be I told you. लेकिन हाँ, जब आप बोलते हैं मैंने आपको पहले ही बता दिया था, तब इंग्लिश होगी I had already told you. Guys, सिर्फ हिंदी की पहचान लिया था, गया था, किया था, चुका था को देखकर आप हिंदी के सेंटेंस को past perfect की कैटेगरी में नहीं रख सकते हैं। चलिए इसी डिफरेंस को समझते हैं। ये मानकर चलिए गाइस, अगर past indefinite tense बाप है तो past perfect tense दादा है। मींस पास्ट में जो घटना घटी वो past indefinite है, लेकिन उससे भी पहले अगर कोई घटना घटी है तो वो past perfect tense है। एक बात और याद रखिए guys, past perfect tense mostly conditional sentences में यूज किया जाता है। इसे यूज करने के लिए कंडीशन होती है। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। आपके सामने एक सेंटेंस है, उसने अपना होमवर्क पूरा किया। English will be he completed his homework. लेकिन अगर इस सेंटेंस को हम थोड़ा सा और बड़ा कर दें और इसकी हिंदी लिखें, पापा के घर आने से पहले उसने अपना होमवर्क पूरा किया। अब देखिएगा इस यहाँ पर दो सिचुएशन है, एक जगह पापा घर आए और एक जगह उसने अपना होमवर्क पूरा किया। तो पता लगाइए पहले काम कौन सा हुआ है। सो पहले उसने अपना होमवर्क पूरा किया, फिर पापा घर आए। So English will be he had completed his homework before father came home. चलिए एक और सेंटेंस देख लेते हैं, मैं घर आया था, I came home. पर जब आप इस सेंटेंस को थोड़ा और बड़ा करते हैं, सिचुएशन को थोड़ा और चेंज करते हैं, सो हिंदी will be मेरे घर आने के बाद मम्मी बाजार गई। अब देखिएगा इस काम पहले कौन सा हुआ, पहले मैं घर आया और मेरे घर आने के बाद मम्मी बाजार गई। So English will be the mother went to the market after I had come home. Now I think आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। पास्ट में तो घटनाएं घटी, जो सबसे पहले घटी उसके साथ past perfect tense और जो बाद में घटी उसके साथ past indefinite tense use करना है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है, past perfect tense एक कंडीशनल टेंस है जो मोस्टली अपने साथ past indefinite tense को लेकर चलता है। तो इसी कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए आपके सामने चार सेंटेंसेस हैं गाइस। सेंटेंस नंबर वन, मेरे स्टेशन पहुंचने से पहले ट्रेन चली गई। अब गाइज यहाँ पता लगाइए काम पहले कौन सा हुआ, पहले मैं स्टेशन पहुंचा कि ट्रेन पहले चली गई? यस ऑफ कोर्स पहले ट्रेन चली गई बिकॉज मैंने ट्रेन मिस कर दी। So English will be the train had left before I reached the station. Next sentence, अध्यापक के कक्षा में प्रवेश करने के बाद लड़कों ने अपना होमवर्क पूरा किया। अब देखिएगा इस पहले काम कौन सा हुआ, पहले अध्यापक कक्षा में आए कि पहले लड़कों ने अपना होमवर्क पूरा किया? ऑब्वियसली पहले अध्यापक कक्षा में आए, उसके बाद लड़कों ने अपना काम पूरा किया। So the English will be the boys completed their homework after the teacher had entered the classroom. Next sentence, जब मैं घर पहुंचा तब पापा घर आ चुके थे। अब देखिएगा इस काम पहले कौन सा हुआ, पहले पापा घर आ गए थे तब मैं घर पहुंचा। So English will be father had come home when I reached. Next sentence, doctor के आने से पहले मरीज की मृत्यु हो गई। अब देखिएगा इस मरीज डॉक्टर के आने से पहले ही मर गया, सो काम पहले मरीज के मरने का हुआ। So English will be the patient had died before the doctor came. I hope आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है गाइज। चलिए गाइज कुछ ऐसे फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करने की प्रैक्टिस करते हैं जो अक्सर हमें एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं। आपके सामने कुछ फिल इन द ब्लैंक्स के एग्जाम्पल्स हैं। Number one, I came after he blank go. अब देखिए गाइस, क्योंकि यह एक कंबाइंड सेंटेंस है जिसके फर्स्ट क्लोज में Past indefinite tense use किया गया है, तो आप सेकंड क्लॉज में आंख बंद करके past perfect tense use कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं past perfect tense एक कंडीशनल टेंस है जो अपने साथ Past indefinite tense को लेकर चलता है। So your answer will be I came after he had gone. Number two, she had completed her homework before father blank come from office. आप देखिएगा इस जैसा कि आप जानते हैं ये कंबाइंड सेंटेंस है और आपको फर्स्ट क्लॉज में past perfect tense मिला है, तो आप सेकंड क्लॉज में Past indefinite tense use करेंगे। So your answer will be she had completed her homework before father came from office. Number three, Neha blank reach home before I reach. अब देखिएगा इस सेकंड क्लॉज के साथ आपको Past indefinite tense मिला है, तो आप फर्स्ट क्लॉज के साथ past perfect tense use करेंगे। So your answer will be Neha had reached home before I reached. Number four, who had switched off the lights of the room before I blank sleep. अब देखिएगा इस फर्स्ट क्लॉज में आपको past perfect tense मिला है, तो सेकंड क्लॉज के साथ आप Past indefinite tense use करेंगे। So your answer will be who had switched off the lights of the room before I slept. Number five, When she blank see me she had started weeping. अब देखिएगा ये सेम कंडीशन है, आपको सेकेंड क्लॉज में past perfect tense मिला है तो फर्स्ट में आप past indefinite tense फिल करेंगे। So your answer will be when she saw me she had started weeping. Number 6, they blank wait for us for 3 hours before we arrived here. आप देखिए गाइस, यहाँ फर्स्ट क्लॉज में आपको समय मिला है, फोर के साथ में टाइम दिया गया है, मीन्स फर्स्ट क्लॉज में लिखा है फॉर 3 आवर्स। आप जानते ही हैं गाइस, सिंस और फोर के साथ में अगर टाइम है तो वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की पहचान होती है, और क्योंकि ये पास्ट कॉम्बिनेशन है तो आप यहाँ past perfect continuous tense use करेंगे। So your answer will be they had been waiting for us for 3 hours before we arrived here. I hope आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है गाइज। आपके सामने दो हिंदी के सेंटेंसेस हैं जिनकी इंग्लिश आप बनाकर देख सकते हैं या आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिखकर भेज सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है गाइज तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके अपने चैनल बी English Rider को सब्सक्राइब करें and don't forget to hit the bell icon.